Haryana विधानसभा चुनाव ने नतीजे अब धीरे धीरे साफ होने लगे हैं। BJP यहां पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाती दिख रही है। इस चुनाव में कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। सरकार बनाने के ख्वाब देख रही कांग्रेस 40 से भी कम सीटों पर ही सिमटती दिख रही है। इस चुनाव नतीजे के बाद सत्ताधारी BJP विपक्षी कांग्रेस लगातार हमलावर है और राहुल गांधी को कांग्रेस की हार का जिम्मेदार बता रही है। यहां राहुल गांधी 12 सीटों पर चुनावी रैली की थी। राहुल गांधी ने यहां बहादुरगढ़, सोनीपत, साढौरा, लाडवा, खरखौदा, गन्नौर, गोहाना, नारायणगढ़, मुलाना, शाहबाद, थानेसर और नूह चुनावी रैलियां की। इनमें से नारायणगढ़, मुलाना, शाहबाद, थानेसर, नूह में कांग्रेस को जीत मिली है। लाडवा, गोहाना, खरखौदा सीट BJP जीत गई, जबकि गन्नौर, सोनीपत और बहादुरगढ़ में निर्दलीय को जीत मिली है। गन्नौर सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी दूसरे स्थान पर रहे हैं। Haryana और जम्मू कश्मीर के चुनाव नतीजों को लेकर सुबह से ही गहमा-गहमी जारी है। कांग्रेस मुख्यालय पर सुबह से कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ता की भीड़ लगी है। कांग्रेस के तमाम बड़े नेता पार्टी हेडक्वार्टर पर मौजूद दिखे, लेकिन इन बीच राहुल गांधी कहीं नजर नहीं आए। ऐसे में सवाल उठने लगा कि वरिष्ठ कांग्रेस सांसद कहां है। सूत्रों के मुताबिक राहुल गांधी अपनी बहन प्रियंका गांधी के साथ विदेश गए हैं। हालांकि उनके जाने की वजह और कब तक लौटेंगे ये अभी साफ नहीं हो पाया है। Haryana विधानसभा चुनाव को लेकर एग्जिट पोल के अनुमान से ही खुशियां मनाने में जुटी कांग्रेस अब वहां पिछड़ी दिख रही है। Haryana विधानसभा चुनाव के नतीजे पलटते दिख रहे हैं। तमाम एग्जिट पोल के अनुमानों के उलट BJP यहां शुरुआती रुझानों में बहुमत के पार चल गई है। BJP की जीत की उम्मीदों से पार्टी के वरिष्ठ नेता अनिल विज खूब खुश नजर आए और उन्होंने राहुल गांधी पर हमला बोला है। अनिल विज ने कहा, कांग्रेस झूठ की फैक्ट्री है, हमेशा झूठ बोलते हैं। कहां गए 8500 खटाखट खटाखट, मोहब्बत की दुकान में नफरत बिक रही है।